हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं अभय कुमार शुक्ला आप सभी का अपना चैनल studentfever में स्वागत करता हूं। और जैसा कि आज आप सभी से बात किया जाएगा एक काफ़ी ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि POST PREFERENCE. POST PREFERENCE की क्या वैल्यू है आपकी पूरे एग्जाम में या पूरे जो भी आप आपकी वैकेंसी है इसमें POST PREFERENCE की क्या वैल्यू है, ये बात अच्छी तरह से वो जानते हैं जो ऑलरेडी railway में कार्यरत हैं या जिनका एक POST PREFERENCE उल्टा पुल्टा देने से कुछ दूसरा ही पोस्ट मिल गया और प्रेफरेंस सही नहीं देने के कारण गलत पोस्ट पे चले गए। गलत नहीं, जैसे कि जो उनको पसंद नहीं है, या कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जिनका गलती से अच्छा प्रेफरेंस दिला गया तो उनको अच्छा पोस्ट मिल गया। कम नंबर होने के बावजूद भी अच्छा प्रेफरेंस होने से अच्छा पोस्ट मिल सकता है। कैसे, इसमें क्या समस्या होगी या क्या इसका फायदा है, इस सभी इस वीडियो में डिटेल से चर्चा होगा। तो चलिए, उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो जितना से जितना हो सके अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। हो सकता है, देखिए यह एक बहुत बड़ी समस्या है, स्टार्टिंग में हम लोग भी नहीं जानते थे तो बहुत सारी गलती हम लोग से भी हुई। तो मैं ऐसा नहीं चाहता हूं कि आप सभी, अभी का जो टाइम है यह टेक्निकल युग है और इस समय हर कोई को पता है कि कौन सा पोस्ट क्या है, उसका क्या वर्क हो-, होता है। तो आप अपनी जो प्रेफरेंस है वो सही से दीजिए और उसका इस टेक्निकल युग का और अपने इस यूट्यूब का फ़ायदा ज़रूर उठाइए कि कहाँ से कौन सी पोस्ट को हमको पहले फिल करना चाहिए। हड़बड़ाना नहीं है किसी भी फॉर्म को फिल करने में, बारीकी से आप अपने फॉर्म को फिल कीजिए। तो देखिए POST PREFERENCE, इसमें आप मैं तीन चार पॉइंट को कवर करूंगा, जिसमें सबसे पहला है कि POST PREFERENCE डालते समय आप कुछ बात की जरूर ध्यान रखें। तो ध्यान क्या रखना है, तो जैसे देखिए मान लीजिए कि हम POST PREFERENCE में डाल रहे हैं, जैसे ग्रेजुएट लेवल पे पांच पोस्ट है, जिसमें लेवल सिक्स का दो पोस्ट है, chief commercial cum ticket supervisor और सॉरी साथ में एक है stationmaster. level5 में अगर आप जाते हैं तो level5 का तीन पोस्ट है, जिसमें goods trainmanager, J double A और सीनियर कमर्शियल कम टाइपिस्ट। पांचों पोस्ट का आप डिटेल्स पूरे देखिए कि पांचों पोस्ट का मेडिकल क्राइटेरिया क्या है, पांचों पोस्ट का, अ, वर्क प्रोफाइल क्या है। आप बोलिएगा कि सर वर्क प्रोफाइल हम कैसे जानेंगे, तो बहुत सारे वीडियो है जिसमें आपको वर्क प्रोफाइल बताया जाएगा। लेकिन हम भी प्रयास कर रहे हैं, आज शाम में भी आप सभी को कुछ पोस्ट का कंपैरिजन में बताएंगे कि कौन सा पोस्ट सही है। कुछ गर्ल्स कैंडिडेट का भी ऐसा बार-बार हम देखें कमेंट में आ रहा है जिसमें, अ, पूछा जा रहा है कि कौन सा पोस्ट हमारे लिए सही रहेगा प्रेफरेंस में डालना। इसलिए मैं आप सभी को बोलता हूं कि मैं कमेंट सेक्शन को ज़रूर पढ़ता हूं और जहां तक प्रयास करता हूं कि सभी कमेंट का रिप्लाई भी दूं। तो पूरा देना तो पॉसिबल नहीं है, लेकिन फिर भी जो कॉमन क्वेश्चन रहता है उन लोगों को रिप्लाई जरूर देता हूं। तो आपकी जो भी समस्या है या अगर आप कुछ नया वीडियो जो चाहते हैं कि इस पे आप बनाइए, इस पे बताइए, तो उससे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें, उससे रिगार्डिंग आप सभी को वीडियो ज़रूर मिलेगा। तो आइए प्रेफरेंस में सबसे पहले मैं बोल रहा था जॉब प्रोफाइल या उसका नेचर क्या है। बहुत लोग ऐसे आपको मिलेंगे जिनका पीटी मेंस सब कुछ होते हुए भी वो आज जॉब नहीं कर रहे हैं। इसका कुछ कारण ये प्रेफरेंस भी है।
हम तो ऐसे ऐसे लोग को भी देखे हैं कि बहुत सारे लोग की जब POST PREFERENCE सेलेक्ट करेंगे तो उसमें से एक दो पोस्ट को ही किए, पूरे पोस्ट को सिलेक्ट नहीं किए, और बाद में ऐसा हुआ कि वो दो पोस्ट में उनका मेडिकल क्राइटेरिया वो फुलफिल नहीं कर पाए और नंबर अच्छा खासा 90 प्लस नंबर होते हुए भी वो जॉब आज नहीं कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने एक दो पोस्ट को ही प्रेफरेंस दिया है। जब तक अगर आपके पास कोई जॉब नहीं है तो ऐसा क्यों करना है? हमारे अनुसार से आपकी अपनी इच्छा हो सकता है किसी को कोई जॉब प्रोफाइल पसंद नहीं है, वो जॉब नहीं पसंद है तो नहीं देगा, लेकिन मेरा एक सजेशन रहेगा कि आप जब भी प्रेफरेंस फिल करें तो सभी पोस्ट को, यानी पांचों पोस्ट को आप डालिए, जो भी आपका पांच पोस्ट है उस सभी पांच पोस्ट को आप फिल कीजिए। जैसे कि आप पांचों पोस्ट के लिए प्रेफरेंस डाल दिया, उसके बाद से आपको देखना है कि इसमें सबसे टॉप पे क्या है जो हम, जिसमें हम, हमको अच्छा लगे। जैसे बहुत लोग हैं जिसको stationmaster और, अ, जे डबल ए और, अ, गुड्स trainmanager, इस तीनों में किसी को एस एम पसंद होगा, किसी को रनिंग ड्यूटी अगर पसंद है तो उसको गार्ड पसंद होगा। पैसा भी बहुत मायने रखता है, तो किसी को अगर पैसा चाहिए तो गार्ड का प्रेफरेंस देता है, या हो सकता है कि दूसरा प्रेफरेंस दे, किसी को ऑफिस का ड्यूटी अगर चाहिए तो जे डबल ए का देता है, या सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट देता है। किसी को chief commercial cum ticket supervisor का पोस्ट अगर पसंद है तो अपना प्रेफरेंस फर्स्ट में देगा। लेकिन आप जो भी प्रेफरेंस डाल रहे हैं तो सभी पोस्ट का प्रेफरेंस डालें, ऐसा नहीं कि एक दो पोस्ट को प्रेफरेंस डालकर और छोड़ दिए, नहीं, ऐसा नहीं करना है, सभी को डालिए। इसके बाद आपका जो मेडिकल क्राइटेरिया आप अपना देखिए कि क्या मैं इसका मेडिकल क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहा हूं कि नहीं। अगर मेडिकल क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं, अगर आपकी टाइपिंग अच्छी है तो जो क्राइटेरिया जिसमें मांग रहा है उसको आप सबसे ऊपर दें, जिस क्राइटेरिया को आप फुलफिल कर रहे हैं। अब मान लीजिए कि अगर आपका मेडिकल क्राइटेरिया फुलफिल नहीं है एसएम के लिए, या आपकी मेडिकल क्राइटेरिया गार्ड के लिए फुलफिल नहीं है और आपने फर्स्ट प्रेफरेंस में एसएम को ही दिया है, गार्ड को ही दिया है, तो होगा क्या, जो लड़का आप ही के नंबर इतना लाया होगा, मान लीजिए कि मेरा भी 90 नंबर है, मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस goodsguard है या एसएम है, और एक और लड़का है इसका 90 नंबर है और उसका first preference senior commercial sorry cum typist है या उस जे डबल ए है, तो पहले हमको उस शॉर्ट लिस्टिंग में नहीं डाला जाएगा। हमारा 90 नंबर होते हुए भी हमको नहीं डाला जाएगा। किसको डाला जाएगा, वो प्रेफरेंस किसको दिया जाएगा, जो पहले दिया हुआ है जे डबल ए या जो भी प्रेफरेंस दिया हो जिस पोस्ट के लिए। क्योंकि मैंने अपना फर्स्ट POST PREFERENCE दिया था गार्ड या फर्स्ट POST PREFERENCE दिया था एसएम, तो हमको उसमें कंसिडर किया जाएगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि जब भी अगर आप POST PREFERENCE डालिए तो पहले आप अपने आप को जानिए। बहुत लोग बोलेंगे कि ऐसे कैसे पता लगेगा, तो आपको थोड़ा मोड़ा तो आकलन है या जानते हैं कि मेरा आई क्या है, आँख की, जैसे मान लीजिए कि अभी आपका पावर क्या है, आप वैसा है तो चेक भी करा सकते हैं कि नॉर्मली आप उस बी टू, ए टू या सी वन के लिए आप फिट हैं कि नहीं, उस पोस्ट के लिए आपकी मेडिकल क्राइटेरिया फिट है कि नहीं। अगर आपके पास टाइपिंग का स्पीड अच्छा खासा है तो आप टाइपिंग पोस्ट को पहले दीजिए। तो इस तरह से करके आप अपना प्रेफरेंस में अपनी स्थिति को जानते हुए पहले फुलफिल करें।
दूसरी बात, पहली बात तो ये हो गई कि आप अपने प्रेफरेंस को उसे दीजिए। इसका फायदा क्या होता है, देखिए एक लाइव एग्जांपल मैं बता रहा हूं आप सभी को। एक हमारे दोस्त हैं, यहीं पे हैं, अभी तो पास में नहीं, नहीं तो उनसे मैं बात कर रहा था। उनका क्या है कि उनका फर्स्ट प्रेफरेंस में गार्ड था और सेकंड प्रेफरेंस में सीनियर कमर्शियल कम, इसके पहले एक पोस्ट आया था senior commercial cum ticket clerk, तो S C C T C का वो पोस्ट फर्स्ट में दिए हुए थे और सेकंड में दिए हुए थे गार्ड का। हुआ क्या कि Rrb कोलकाता में गार्ड की वैकेंसी जो थी उसमें मेडिकल क्राइटेरिया जो कट ऑफ आई थी, मान लीजिए 80 कट ऑफ है, 80 से ऊपर जो बच्चे का सिलेक्शन किया गया था उन सभी लोगों को मेडिकल क्राइटेरिया जब चेक किया गया तो उसमें बहुत सारे बच्चे मेडिकली अनफिट पाए गए। तो मेडिकली अनफिट पाए गए तो नीचे से कुछ सीट बच जाएगा, तो वो जो सीट बचेगा वो उस, उस कटअप से नीचे वाले को फिर मौका दिया जाएगा। तो उस कटअप से नीचे वाले को जो मौका दिया जा रहा है तो उसमें उन्हीं को मौका पहले दिया जाएगा जो अपने फर्स्ट प्रेफरेंस में गार्ड को डाले होंगे। तो वो जो मित्र हैं उनका क्या है, पहला प्रेफरेंस गार्ड डाले हुए थे तो उनको गार्ड में ही दे दिया गया एज ए trainmanager अभी वर्क कर रहे हैं, तो उनको पहला मौका दिया गया। लेकिन अगर आप अगर सीनियर सीसीटीसी फर्स्ट प्रेफरेंस डाले हुए थे, लेकिन अभी जैसे मान लीजिए आप शॉर्ट लिस्टेड उसमें नहीं हो पाए, आप उसका कट ऑफ को नहीं पार कर पाए और आपका नंबर कम था लेकिन आप गार्ड के कट ऑफ को पार कर गए वैकेंसी शॉर्टिंग होने के कारण, शॉर्ट सॉरी वैकेंसी फुलफिल नहीं होने के कारण, तो आपको मौका मिला, आपको एक बार चांस मिला फिर से वो बनने का। तो प्रेफरेंस डालते समय यह समझदारी जरूर रखें कि आप किस क्राइटेरिया को फुलफिल कर रहे हैं उसको पहले। जैसे देखिए मैंने चार, चार बातें बताई, इसमें क्या है कि फर्स्टली आपकी चॉइस क्या है, आप जॉब कैसा करना चाहते हैं, आपकी जॉब में आराम के आराम तो नहीं बोल, जैसे बोल सकते हैं कि आप ऑफिशियली जॉब करना चाहते हैं या आपको ट्रैवलिंग पसंद है तो आप गार्ड को प्रीफर कर सकते हैं, या एसएम का वर्क प्रोफाइल क्या है एसएम को प्रीफर कर सकते हैं। आपकी टाइपिंग कैसी है, अगर आप टाइपिंग पोस्ट लेना चाहते हैं, मान लीजिए अगर हमारे पास टाइपिंग का स्पीड ही नहीं है और हम सोच रहे हैं कि नहीं हम टाइपिंग पोस्ट को ही फर्स्ट प्रेफरेंस दे दिए, तो उससे कोई फायदा होगा नहीं। आप उसको प्रेफरेंस में डालिए, नीचे डालिए, लेकिन डालिए जरूर, सभी प्रेफरेंस को डालिए। आप अपनी क्राइटेरिया को पहले जानते हैं कि हमको कौन सा पोस्ट देना उचित रहेगा, तो इसीलिए क्योंकि हम उसके मेडिकली उसके लिए या जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मांग रहा है उसमें मैं फुलफिल हूँ, तो उसको फर्स्ट प्रेफरेंस दीजिए। अब कुछ लोग बोलेंगे कि इसका वर्क प्रोफाइल नहीं पता है, तो मैं आप सभी को ये हो सकता है आज शाम तक प्रयास करूंगा और नेक्स्ट वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा ये जो पांच पोस्ट जो भी है, ये सभी पांचों पोस्ट का वर्क प्रोफाइल नेचर क्या है, किसकी क्या खासियत है। अगर आप वर्क जैसे मान लीजिए कि ऑफिशियली वर्क करना चाहते हैं, या हो सकता है कि आपको चाहिए कि नहीं थोड़ा सा पैसा, नो डाउट अगर पैसा के दृष्टिकोण से देखते हैं अगर, तो सबसे ज़्यादा आपको इसमें सैलरी, सैलरी भी एक टाइम पे मायने रखता है। तो सैलरी के अनुसार से अगर आप देखते हैं तो आपको पांचों पोस्ट में सबसे ज़्यादा salary GTM goods trainmanager की मिलेगी। उसका चाहे लेवल डाउन है, लेवल फाइव है, लेकिन फिर भी उसका सैलरी और सभी लेवल सिक्स से भी ज़्यादा होगा। इसके पीछे क्या कारण है, क्यों है, ये सभी नेक्स्ट वीडियो में मैं आप सभी से डिस्कस करूंगा और जिसमें बताऊंगा कि प्रयास करूंगा, जैसा आप सभी कमेंट कीजिए कि किस किस पोस्ट के रिगार्डिंग मैं आपको बात करूं। और कुछ और टॉपिक है जो कि आप सभी का कमेंट जैसा जैसा आएगा जिससे रिगार्डिंग मैं देखूंगा कि अगर कोई कॉमन टॉपिक है उसके रिगार्डिंग जल्द से जल्द वीडियो बनाऊंगा और बताऊंगा आप सभी से। क्योंकि देखिए मैं, मेरा एक छोटा सा प्रयास है कि हमसे जो गलती हुई सामने कोई और भाई ना करे और जहाँ तक हो वो, वो उनके पास ऐसी जानकारी मिले और पहले से वह सतर्क रहें ताकि अब उनको आगे चल के कोई समस्या ना हो। तो आपकी जो भी समस्या हो आप अपनी कमेंट में ज़रूर शेयर करें। मैं एक जो कि कॉमन कमेंट होगा उसको लेकर के एक बार आप सभी से ज़रूर मिलेंगे। नेक्स्ट वीडियो आप सभी के बीच ये आएगा। एक एग्जाम स्ट्रेटजी से रिगार्डिंग बहुत लोगों का कमेंट था। साथ ही साथ एक और है कि कौन सा पोस्ट अच्छा है या किस पोस्ट को फिल करना सही रहेगा, गर्ल्स के लिए कौन सा पोस्ट सही है या किस पोस्ट के वर्क प्रोफाइल क्या है, किसकी सैलरी कैसी है, ये कंपैरिजन करके हो सकता है एक पार्ट में ना हो तो दो पार्ट में वीडियो बने। लेकिन आप सभी से इसमें मिलूंगा कि इस ग्रेजुएट लेवल की जो पांचों पोस्ट है इसमें सबसे बेस्ट कौन सी है according to salary, according to job profile और अकॉर्डिंग टू नेचर। ठीक है, तो आप सभी से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. और आप सभी का प्यार ऐसे ही बना रहे। काफ़ी आप सभी का रिस्पांस अच्छा रहा, ऐसे ही आप सभी सपोर्ट करें। तो एक आप सभी अगर वीडियो को लाइक करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा एक पॉजिटिव एनर्जी मिलता है। और बहुत दिनों के बाद कम बैक हुए, आप सभी का रिस्पांस अच्छा लगा, इसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत।